जय श्री राम, जय हनुमान वित्रो 164 एपिसोड में आज आपका स्वागत है 26 अप्रेल 1961 को श्रीकृष्ण गौशाला आग्रा में किया गया प्रवचन टॉपिक है शांती कब मिलेगी एक बार एक राजकुमार वन में गया तो उसे वहाँ एक महात्मा मिला जो बहुत शांत अवस्था में था राजकुमार ने उनसे पूछा कि मैं शांती की अवस्था को कैसे प्राप्त करूँ महात्मा ने कहा तुम तो राजा के सुपत्र हो प्रंतु मेरा रिष्टा है राजाओं के राजा से अगर उसका दर्शन करना चाहो तो पहले बताओ कि तुम कौन हो फिर मैं शाहिंशा को जाकर कहूंगा कि वो तुमें दर्शन दे राजकुमार ने उससे अपने नाम पते वाला विस्टिंग कार्ड दिखाया महात्मा ने कहा ये कार्ड तो किवल काफ़स का एक टुकड़ा है और बताओ कि तुम वास्तव में कौन हो मंत्री से विचार विवर्ष करने के बाद राजकुमार ने कहा कि मैं मन हूँ फिर कहा कि मैं बुद्धी हूँ तब महात्मा ने कहा कि मैं प्राण हूँ महात्मा ने बोला कि मनवा बुद्धी मेरे है इसका मतलब कि अभी भी तुम दूसरी वस्तुर हो यह सुनकर राजकुमार आश्यर में पड़ गया धीरे धीरे उसे ज्यात होने लगा कि मैं आत्मा हूँ फिर तो उसे कुछ और पूछने की आवेशक्ता ही नहीं पड़ी तथा आत्मा में परमीश्वार का दर्शन करके महाशान्ति उसने प्राप्त कर ली मन मन एक शक्ती है, मन के बिना मनुष्य अधूरा है मन को किसी काम में लगाएंगे, तब ही वहक काम्याब होगा भगवान के बिना कार्य अधूरा रहता है, मन बुद्धी से चुड़ा होना चाही बुद्धी भी अच्छे बुरे की पहचान करने के लिए आत्मा से प्रकाश प्राप्त करती है शरीर, रत्र, मन, घोड़ा, बुद्धी लगाम वा आत्मा कोचवान है पापी वा ज्यानी मनुष्य में यह अंतर है कि पापी का मन इंद्रियों के जाय को वा बहरी विश्यों में दोड़ता रहता है परन्तु ज्यानी अपने मन रुपी घोड़े को बुद्धी रुपी लगाम से पकड़का चलाता है तथा उसकी पुद्धी फिर आत्मा से जोती प्राप्त करती है रिशी मुनी मन पर नियंतर्ण रखकर स्यम के भीतत जहांक कर स्यम को आत्मा का स्वरूप समझते हैं धन्यवाद जय श्रे राम